किसी राजा के राज महल में एक बंदर सेवक की रूप में रहता था वह राजा का बहुत बड़ा विश्वास पात्र और पक्त था अंतपूर में भी वह बे रोक टोक जा सकता था एक दिन जब राजा सो रहा था और बंदर पंखा चर रहा था तो बंदर ने देखा एक मक्खी बार-बार राजा की छादी पर बैठ जाती थी पंखी से बार-बार हटाने पर भी वह मानती नहीं थी उड़कर फिर वही बैठ जाती थी बंदर ग्रोथ से लाल फिला हो गया उसने पंखा छोड़कर हाथ में तलवार ले ली और इस बार जब मक्खी राजा की छादी पर बैठ ली तो उसने पूरे बल से मक्खी पर तलवार का हाथ छोड़ दिया मक्खी तो उड़ गई किन्तुर राजा की छादी तलवार की छोड़ से दो टुकड़े हो गई और राजा मर गया बच्चों इस कहानी से सीख मिलती है मुर्ख मित्र की अपिक्षा विद्वान शत्रूस ज्यादा अच्छा होता है थैंक्स पर पोचिंग माई वीडियो